नमस्कार, मेरा नाम प्रकाश है, आप Today Bihar News देख रहे हैं। देखिए, बिहार में किसी भी वक्त एनडीए की सरकार गिर सकती है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे दें, Tejashwi Yadav ने अपने विधायकों को पटना बुला लिया है। अब से कुछ ही देरों में तेजस्वी RJD विधायकों के साथ बड़ी बैठक करेंगे। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं। देखिए, बिहार के लिए अगला सात दिन काफी ही महत्वपूर्ण है। बिहार के सियासत में बड़ा सियासी भूचाल आ सकता है। सीएम नीतीश बड़े फैसले लेने वाले हैं। नीतीश कुमार ने भी जेडीयू के सभी विधायकों को, सांसदों को पटना बुलाया है, तो वहीं दूसरी ओर RJD ने सभी विधायकों को पटना बुला लिया है और कहा है कि 12 अगस्त तक पटना में ही रहिए। बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं। देखिए, लगातार एक एक अपडेट आप, आपको हम दे रहे हैं बिहार के सियासत से जुड़ी हुई खबरों का। लेकिन इन सबके बीच अब बीजेपी और जेडीयू के बीच साफ मुकाबला जो है आर पार का हो गया है। जेडीयू किसी भी वक्त बड़ा फैसला ले सकती है और ऐसी खबर है कि सीएम नीतीश पूरी तरीके से मन बना चुके हैं और तेजस्वी और नीतीश कुमार के बीच बातचीत हो चुकी है। अब फैसला लेना है कि सरकार किस दिन बनाएंगे। Tejashwi Yadav ने बड़ी बैठक बुलाई है। कुछ ही देरों में तेजस्वी RJD विधायकों के साथ बैठक करेंगे। साथ ही साथ महागठबंधन में शामिल तमाम दलों ने अपने विधायकों को पटना बुलाया है। कांग्रेस भी विधायकों के साथ बैठक करने जा रही है। और देखिए, अगले बहत्तर घंटे के अंदर बिहार को लेकर एक बड़ा फैसला होगा। बिहार में एक नई सरकार की गठन होगी। बहरहाल सबकी निगाहें टिकी हुई है। लेकिन देखिए, Tejashwi Yadav जो 2020 के चुनाव में नीतीश कुमार के खिलाफ उतरे और उसके बाद से ही लगातार नीतीश कुमार पर हमलावर दिखे कि बिहार में चोर दरवाजे से सरकार बनी है। लेकिन अब इन दिनों अगर गौर करें तो तेजस्वी नीतीश कुमार पर हमलावर नहीं है, बल्कि बीजेपी पर है। कल तेजस्वी ने प्रतिरोध मार्च निकाला तो इसका समर्थन जेडीयू ने भी कर दिया। लेकिन अब तेजस्वी ने अपने विधायकों को है 12 अगस्त तक पटना में रहने की सलाह दी है। बहरहाल ये साफ हो गया है कि अब फैसले की घड़ी आ गई है। ये खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं। देखिए, नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने बड़ा फैसला कर लिया है कि बिहार में अब सरकार महागठबंधन की जा रही है। Tejashwi Yadav के साथ साथ उनकी पार्टी कांग्रेस, वाम दलों के अलावे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू अब महागठबंधन में होगी। वहीं दूसरी ओर जीतन राम मांझी भी लगातार मंथन कर रहे हैं। लेकिन इन सब के बीच खबर यह है कि Tejashwi Yadav ने अपने पार्टी के विधायकों को पटना बुलाया है। देखिए, तेजस्वी अपने पार्टी के विधायकों के साथ बड़ी बैठक करने जा रहे हैं और इस बैठक में वो साफ तौर पे अपने विधायकों के साथ फैसला लेंगे कि आखिरकार हमें करना क्या है। देखिए, इस बैठक को कल बुलाया गया था, RJD विधायक दल की बैठक कल बुलाई गई थी, लेकिन आनन फानन में आपात बैठक तेजस्वी ने बुलाई है और ये बैठक साफ तौर पे संकेत है कि अब बिहार में कुछ नया होने वाला है। बिहार में सरकार नीतीश कुमार और बीजेपी की जो है वो जा रही है और नीतीश कुमार RJD के साथ आने वाले हैं। लिहाजा तेजस्वी अपने विधायकों से भी उनकी राय जानना चाहते हैं, क्या नीतीश कुमार को साथ एक बार फिर से लाना चाहिए, क्योंकि 2015 में नीतीश कुमार महागठबंधन के साथ चुनाव लड़े, महागठबंधन की सरकार भी बनी, लेकिन कुछ कुछ ही दिनों के बाद, लगभग दो सालों के बाद जो है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पुनः बीजेपी के साथ चले गए और बिहार में सरकार गिर गई थी। लेकिन इस बार 2022 में भी सरकार गिरने जा रही है। दो साल वो बीजेपी के साथ सरकार चला चुके हैं, लेकिन अब Tejashwi Yadav ने अपने विधायकों से पूछने को लेकर बैठक बुलाया है कि क्या नीतीश कुमार के साथ जाना फैसला सही होगा या फिर नहीं। बहरहाल एक एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, लगातार आप टुडे Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।